कि जो 500 साल लगे श्री राम लला को उनके मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करके स्थापित करने में, आज मैं उन लोगों को यह संदेश देना चाहता हूं, ये भारत देश है जहां के लोगों में इतना बर्दाश्त करने की ताकत है, क्षमता है। ये वही भारत देश है जहां पर तीन हजार साल तक लगातार आक्रांता आते रहे, लेकिन भारत ने कभी किसी पर आक्रमण नहीं किया, भारत ने कभी किसी की सीमा का अतिक्रमण नहीं किया। और जो राम जन्मभूमि का जो मसला था, जो पिछले 500 साल तक, पांच शताब्दियां बीत गईं, उसके बाद आज ये दिन हिंदू जनमानस को या हिंदू हिंदुत्व में जीवन पद्धति में भरोसा करने वाले लोगों को आज ये जो दिन देखने को मिला है, ये बड़ा ऐतिहासिक क्षण था। और ये इस बात का प्रमाण भी है कि जो लोग ये कहते हैं कि हिंदुस्तान में टॉलरेंस, इंटॉलरेंस हो गया है, ऐसा हो गया, वैसा हो गया है, उनको भी ये बात समझनी चाहिए और सीखनी चाहिए कि अगर 140 करोड़ हिंदुओं में, 140 करोड़ की आबादी में 115 करोड़ मान लो, 110 करोड़ मान लो हिंदू हों, अगर पल भर के लिए उनके मन में उबाल आ जाए तो क्या हो सकता है। लेकिन ऐसा कभी न हुआ और न कभी होगा। क्यों? क्योंकि हिंदुत्व के डीएनए में, सनातन के डीएनए में जो एक दूसरे की आलोचना के बावजूद भी एक दूसरे के साथ गहरा सामंजस्य, गहरा सम्मान करके चलने का जो भाव है, वो दुनिया के किसी अन्य धर्म में नहीं है। इस्लाम की टोटल उम्र जो है 1400 साल पुरानी है, ईसाई धर्म की उम्र ढाई हजार साल पुरानी है, यहूदी धर्म की उम्र जो है तीन हजार साल पुरानी है, बौद्ध धर्म की उम्र साढ़े तीन हजार साल पुरानी है। लेकिन हिंदू परिवार में पैदा होने के कारण जो सनातन साढ़े ग्यारह हजार साल पुराना है, साढ़े सात हजार साल की पुरानी विरासत महात्मा बुद्ध को जन्म के समय ही मिली, महावीर को जन्म के समय ही वो विरासत मिली। ये दोनों धर्म लगभग साढ़े तीन हजार साल पुराने हैं। मैं कहना ये चाहता हूं कि बाकी दुनिया के सारे धर्म स्वर्ग नरक की सीढ़ी तक जाके फंस जाते हैं। इकलौता सनातन धर्म, हिंदू धर्म जो है वो स्वर्ग नरक की सीढ़ी के पार भी मोक्ष की बात करता है, यानी स्वर्ग के पार भी जाने की बात करता है, यानी कि इस आत्मा से आवागमन की मुक्त के इस क्रम से मुक्त हो जाने की बात करता है। तो जो सनातन की तरह जो संवेदनशीलता, सुचिता इन धर्मों को नहीं मिली, उसके पीछे एक गहरा कारण है कि जो समय की गहरी लंबाई और चौड़ाई इन धर्मों को मिलनी चाहिए वो नहीं मिली। और इन धर्मों ने भी अगर कुछ सीखा तो वो सनातन से ही सीखा हुआ है। जो तमाम बड़े इतिहासकार हैं, ऐसी हजारों किताबें हैं दुनिया में जो ये बताती हैं कि इस्लाम में भी जो तमाम चीजें हैं वो कहीं ना कहीं सनातन धर्म से ली गई हैं। तालमुद यहूदियों की एक किताब है जो ये कहती है कि परमात्मा जब तुमसे मिलेगा तो तुम्हारे गलतियों का हिसाब नहीं पूछेगा, क्योंकि उसका दिल बहुत बड़ा है। तुमसे ये पूछेगा कि तुमको सुंदर जीवन जीने का अवसर मैंने दिया, तुमने उस अवसर को गंवा क्यों दिया? यानी कि तुम्हें और भी बहुत क्रिएटिव काम करने थे। गलतियों को छोड़ो, गलतियों की का हिसाब किताब कौन रखना चाहता है? गलतियों का हिसाब किताब छोटे मन के लोग रखना चाहते हैं। लेकिन आज ये जो पाँच सौ पाँच शताब्दियां लग गई, 500 साल लग गए ram mandir के बनने में, ये इस बात का प्रमाण है कि भारत इकलौता देश है जहां के डीएनए में संवेदनशीलता है, सहन शक्ति है, सामंजस्य है, सुचिता है, एक दूसरे को धारण करने की क्षमता है, एक दूसरे के साथ मतभेद रहते हुए भी सद्भाव रखने की क्षमता है, एक दूसरे को बर्दाश्त करने की क्षमता है। ये ram mandir की आज की जो प्राण प्रतिष्ठा है, ये भी उसका एक गहरा संदेश है।
पीएम मोदी ने यह भी कहा कि भगवान श्री राम आग नहीं ऊर्जा पैदा करते हैं, भगवान श्री राम विवाद नहीं समाधान है। अब आपको लगता है कि अब कम से कम हम जो सनातन है, सनातनी है, वो एक दिशा में एकजुट होकर चल पड़े हैं इस मंदिर के बाहर?
देखिए, जब क्या होता है ना कि जब पड़ोसी से झगड़ा होता है तो परिवार एक हो जाता है, जब दूसरे गांव से झगड़ा होता है तो पूरा गांव एक हो जाता है, और जब पूरी एक कह सकते हैं कि एक संस्कृति, एक सभ्यता से झगड़ा होता है तो एक सभ्यता एक साथ खड़ी हो जाती है। वो देखने को तो मिला, लेकिन जो लोग ये कहते हैं कि राम यहाँ पैदा नहीं हुए थे, तो मैं ये बहुत भरोसे से कहता हूं कि ऐसे लोगों को इतिहास का ज्ञान नहीं है। सामान्य तौर पर हर भारतवासी को, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, यहूदी हो, जो भी हो, उस, उस सबने इतना इतिहास तो पढ़ा है कि उनको ये पता है कि राजा दशरथ के पुत्र राम अयोध्या में पैदा हुए थे, जो साक्षात हिंदुओं के लिए भगवान के रूप में पैदा हुए थे और सारा हिंदू संसार उनको भगवान मानता है। भगवान श्री कृष्ण मथुरा में पैदा हुए थे। सबसे प्राचीन नगरी पूरे विश्व की काशी है, जिसको शिव अपने त्रिशूल पे धारण करते हैं, जहां गंगा अविरल भगवान शिव की जटाओं से निकलकर गंगोत्री से आकर काशी में विश्राम करती हैं। तो ये जो हमारे मैथोलॉजी की बातें हैं, जो हमारे गहरे विश्वास से जुड़ी हुई हैं, उसको तो हम सब जानते हैं, समझते हैं। और अब कुछ लोग, क्या होता है कि कल मैं कुमार विश्वास जी का इंटरव्यू कर रहा था तो बड़ी अच्छी बात कही उन्होंने, कैसे करोड़ों हिंदू हैं जो मंदिर नहीं जाते, ऐसे करोड़ों लोग हैं जो कर्मकांड नहीं करते। मैं ही कर्मकांड पूजा नहीं करता हूं, लेकिन ईश्वर में मेरा गहरा विश्वास है, मैं गहरा ईश्वरवादी हूं। और महात्मा बुद्ध के बारे में कहा जाता है कि वो कर्मकांड नहीं करते थे, तो उनसे पूछा किसी एक ऋषि ने कि आप क्यों नहीं करते, तो उन्होंने कहा कि मैं इसलिए नहीं करता कि मैंने अपने पूरे जीवन यात्रा में देखी कि पूजा पाठ कर्मकांड करके आदमी क्या मांगता है, ऐसी चीजें मांगता है जिसको भगवान को नियमानुसार भगवान भी नहीं दे सकता, उसको भी देने में दुविधा ही होगी, और हम ऐसी ही चीजें मांगते हैं कर्मकांड के जरिए। तो वो एक अलग विषय है। लेकिन जो आज दृश्य, जो आज आंखों के सामने, पूरे दुनिया के सामने टेलीविजन के जरिए, डिजिटल मीडिया के जरिए और भी प्रसार माध्यमों के जरिए जो लोगों को देखने, सुनने, समझने को मिला, वो उससे जो हिंदू भावना की जो आस्था की शक्ति थी एक बार पुनः स्थापित हुई है। इसके लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, न्यायपालिका को, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को, श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के लोगों को, आरएसएस के लोगों को, विश्व हिंदू परिषद जो आरएसएस की ही एक शाखा है, इन तमाम लोगों को भारत एक्सप्रेस की तरफ से भी मैं बधाई देना चाहूँगा कि उन लोगों ने एक लंबी लड़ाई के बाद, और आज के दिन कल्याण सिंह जी को नहीं भूलना चाहिए, लाल कृष्ण आडवाणी जी को नहीं भूलना चाहिए, मुरली मनोहर जोशी जी को भी नहीं भूलना चाहिए, जो लोग अटल बिहारी वाजपेयी जी को नहीं भूलना चाहिए, जिन लोगों ने अपना पूरा जीवन इस संघर्ष को, इस लड़ाई को दिया। और भगवान राम और भगवान श्री कृष्ण हिंदू जनमानस के आस्था के सबसे ऊंचे प्रतिमान हैं, सबसे ऊंचे शिखर हैं, और उसके साथ अगर कोई छेड़छाड़ करता है, उसके बावजूद भी हिंदुओं ने छाती पर गोली खा करके अपना बलिदान दे करके इस बात को स्थापित करते हुए अपना पूरा जीवन, अपना पूरा समय दिया, तो ये भारत की गंगा जमुनी तहजीब का ही एक नायाब उदाहरण है।
पीएम मोदी ने एक बहुत अच्छी बात ये भी कही, क्योंकि न्याय की बात, न्यायपालिका का भी धन्यवाद उन्होंने कहा, और न्याय के पर्याय भगवान श्री राम को लेकर समाधान जो निकला रास्ता, वो भी न्यायबद्ध निकला।
कहा, बिल्कुल कहा, बिल्कुल।
आपको लगता है कि अब इसके बाद काशी और मथुरा का भी यही न्याय होने वाला है?
<clears throat> देखिए, जो इतिहास है वो अटल है, सत्य है। अब बड़ी गहरी बात है कि अगर कोई आक्रांता बाहर से आया, आचार्य चाणक्य इस बात को कहते थे कि हम आक्रमण नहीं करते, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हिंदुस्तान के सारे राजाओं को, सूबेदारों को, सेनापतियों को एक होके रहना चाहिए कि ताकि हमारे दरवाजे तोड़ करके, हमारी सीमा तोड़ करके हमारे कोई अंदर ना आ जाए। लेकिन शायद ये सद्बुद्धि उस वक्त आचार्य चाणक्य के तमाम प्रयासों के बावजूद भी लोगों के अंदर नहीं आई और आक्रांता आते रहे और भारत को लूट के जाते रहे। अब कोई एक राजा आया, कोई एक आक्रांता बाहर से आया, उसने लूटने के बाद अपना साम्राज्य स्थापित किया और अपने प्रतीकों को यहाँ स्थापित करना शुरू किया। उसमें अगर कुछ शताब्दियां लग गईं और लोगों की स्मृति से धूल, स्मृति पे धूल पड़ गई, तो उस धूल को सही मान करके सही नहीं ठहराया जा सकता। उस धूल को साफ करने की जरूरत है। और आज पांच शताब्दी बाद उस धूल को साफ करके न्यायबद्ध तरीके से भगवान श्री राम के मंदिर की स्थापना हुई, अच्छी बात है। और मैं हमेशा चाहूँगा कि भारत की जो एक तहजीब है, जो एक अदा है, जो जीने की एक कला है, वो हर भारतवासी उसको समझता है, उसको वहन करता है, उसको धारण करता है, उसको लेके चलता है। तो ram mandir की जो आज प्राण प्रतिष्ठा हुई है वो सब हम सबके लिए हर्ष का विषय है, इसका स्वागत होना चाहिए खुले मन से। और आज दिवाली देश मना रहा है तो पहली बार ऐसा है कि दिवाली के बाद दिवाली मनाई जा रही है।
बतौर पत्रकार ये तो हम उत्सव देख रहे हैं, लेकिन बतौर पत्रकार इस उत्सव तक के संघर्ष को आपने भी बहुत करीब से देखा, समझा होगा, बहुत लोगों से आपने बातचीत की होगी, कुछ यादें?
देखिए, जब मैंने पत्रकारिता शुरू किया था 1997 में, तब से लेके अब तक 26 साल हो गए। और यादें ये है कि जब हम लोग 1992 में जब कार सेवा शुरू हुई थी तो हर गांव से एक एक दो दो दस दस आदमी, हमारा चूंकि बड़ा गांव है शेरपुर कला जिला गाजीपुर में, तो वहां से हजारों लोग गए थे कार सेवा करने। और वहां से जब संघर्ष अपने चरम पे पहुंचा तो उस मस्जिद को गिराया लोगों ने, और वो हिंदुओं को लगता था कि उनके अपमान का प्रतीक है, और था भी। तो मुझे याद है कि हम लोग छोटे छोटे थे उस वक्त, बहुत सारे लोग वहाँ से ईंटें लेके आए थे और बहुत बड़ा जलसा हुआ था, कार्यक्रम हुआ था। ठीक उसी तरीके से जब हम लोग थोड़ा और बड़े हुए तो 6 दिसंबर 1992 के दिन लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन न हो जाए, इसके लिए हर जिले में, हर शहर में पुलिस का अच्छा बंदोबस्त किया जाता था, अलग अलग तरीके से अपीलें की जाती थी, धर्मगुरुओं को बुलाया जाता था। ये सारे प्रयास सबको याद हैं, आपको भी याद होंगे। और अब जो प्रधानमंत्री जी ने कहा कि एक नया कालखंड इसके बाद से शुरू होता है, एक नया कालखंड इस बीच में था, ये 500 सालों के अंतराल में, और उससे पहले साढ़े सात हजार साल पहले जब त्रेता युग था तो एक नया कालखंड था। राम जब 14 साल के लिए वनवास गए तो एक नया कालखंड शुरू हुआ, लेकिन वो 14 साल में समाप्त हो गया। लेकिन आज का जो समय है, आधुनिक भारत, विश्वगुरु भारत के बनने की जो शुरुआत है वो तो युगों युगों से है, लेकिन बीच के समय में कुछ देश हमारे हमसे अवश्य आगे निकल गए। आज चाइना हमारे पड़ोस का देश है, उसकी इकोनॉमी करीब उन्नीस ट्रिलियन डॉलर की है, अमेरिका की इकोनॉमी पच्चीस ट्रिलियन डॉलर की है। लेकिन कुछ समय पहले ब्रिटेन की इकोनॉमी हमसे बड़ी थी, फ्रांस की इकोनॉमी हमसे बड़ी थी, लेकिन अब ब्रिटेन फ्रांस से हम आगे निकल गए हैं। हम विश्व की पांचवी से अब चौथी अर्थव्यवस्था बनने जा रहे हैं। हालांकि गैप है, लेकिन जो आज से प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया कि आज से मैं नए सिरे से आह्वान कर रहा हूं, और और भी लोगों ने जो कहा, मुझे लगता है कि जहां गहरा भरोसा, गहरा गहरी आस्था और गहरा जो है प्रयास शुरू हो जाता है, वहां से नवनिर्माण शुरू होता है। ये निश्चित रूप से आज जो दिवाली मनाई गई है, ये दीप व्यर्थ नहीं है। ये दीप जो है अलग रोशनी और एक अलग फिजा का निर्माण करेंगे।
आने वाले दिनों में हम रुकेंगे नहीं और समृद्धि, निराशा छोड़कर हम समृद्धि की दिशा में आगे बढ़ेंगे, पीएम मोदी ने कहा ये।
बिल्कुल
तो वो जो कालचक्र की जो बात हमने कही, तो ये सिर्फ आस्था नहीं बल्कि विरासत नहीं बल्कि विरासत के साथ साथ हम विकास की भी नई गाथा लिखने जा रहे हैं।
बिल्कुल। देखिए क्या है कि जो हमेशा मैं ये बात अपने कई उद्बोधनों में मैंने बोला है कि एक समय था जब आदमी गेदरस हंटर की तरह था, मतलब आदिवासी आदिमानव की तरह था, शिकार करता था, शाम होते ही छुप जाता था। वहां से लेकर के जो तीन लाख साल हमारे इस रूप में खड़े होने को पूरे मानवता को मिला, उसमें हमने उच्चतम ऊंचाइयां तय की जब हम विश्वगुरु बन गए। उसके बाद जब आक्रांता भारत पे आए और धीरे धीरे भारत ने अपनी वो चमक खोई और यहाँ से लुटेरे तमाम चीज़ों को लूट के ले जाते रहे, उनमें से कुछ लोगों ने यहाँ रहना स्वीकार किया, उनमें से कुछ शासक अच्छे भी निकले, उनको बुरा नहीं कहा जा सकता, जिन्होंने भारत में रह के भारत जैसा जीने की कोशिश की। उसमें मैं आ, कुछ आ, राजाओं के काम को अच्छा मानता हूँ कुछ मामलों में, लेकिन उनके पूरे के पूरे मानस को, उनके पूरे के पूरे मनोविज्ञान को, उनके पूरे के पूरे संस्कृति को आप सही नहीं ठहरा सकते। क्यों कि ये ऐसा देश था जहाँ पे सात्विक लोग रहते थे। एक समय था जब राम और रावण की पहचान अलग अलग थी, राम ये है, रावण ये है। एक समय आया जब एक ही परिवार में कृष्ण और कंस हुए, यानी कंस मामा हुए, कृष्ण भांजे हुए, यानी जो शैतान था एक परिवार में आ गया। उसके बाद जो है शैतान ने कलयुग में एक ही शरीर में अपना निवास बना लिया। तो कई बार हमारे अंदर की बहुत खूबियां निकलती हैं, कई बार हमारे अंदर की जो शैतानी ताकतें हैं वो बहुत उफान मारती हैं। तो आप इसको ऐसे ही समझिए कि आज से पुनः भगवान का उदय हुआ है। इंसानी शक्ति, इंसानी शरीर में भगवान ने अपना वर्चस्व शैतान को गिरा के प्राप्त कर लिया है।
एक चीज, जब बात श्री राम की हो रही है तो भगवान श्री राम के कई रूप हैं, पिता के तौर पर, पुत्र के तौर पर, राजा के तौर पर, एक तपस्वी के तौर पर, मर्यादा पुरुषोत्तम, तमाम मर्यादाओं को समेटे हुए। आपके लिए भगवान श्री राम?
देखिए, भगवान श्री राम मेरे लिए, मैं ये मानता हूं, एक एक प्रसंग का जिक्र करना चाहूंगा कि आदमी के जीवन में जो वचन होता है, जो निभाना होता है, वो किसे कहते हैं। जब महाराज दशरथ राम को वन जाने की आज्ञा दे करके प्राण त्याग दिए, तो राम, भगवान राम चित्रकूट तक पहुंचे थे। और जैसे भरत को पता चला तो भरत जो है बहुत विह्वल हो गए, और सही में भरत जैसा भाई इस धरती पर कभी पैदा नहीं हुआ, लक्ष्मण जैसा भी भाई नहीं पैदा हुआ, लेकिन भरत को भरत क्यों कहा गया उसका मैं उदाहरण दूंगा। तो भरत समेत तीनों माताएं, कैकेयी माता को भी बड़ा पश्चाताप हुआ कि काल ने कैसे उनके मुख से ये बात निकलवा दी, कैसे मंथरा के कहे में वो आ गई। भाई पति के जाने का शोक तो था ही, और राम को भरत से ज्यादा मानती थी, उसका भी उनको शोक हुआ। तो माता कौशल्या, माता कैकेयी और माता सुमित्रा, ये तीनों उनके गुरु विदेह जनक, जिनको जीते जी संत की पदवी मिली, वो पूरी अयोध्या के लोग, बचपन के उनके सारे सखा, उनके गुरु वशिष्ठ, सब लोग पहुंचे भगवान राम से मिलने।
कि बस अब हो गया, ये गलती हो गई, भूल हो गई, माफ करिए, अयोध्या लौट चलिए। और भरत तो विलाप करते रहे और अपने बड़े भ्राता के चरणों को पकड़ के बैठे रहे। राम सबकी सुनते रहे और राम ने उस पूरे क्रम में सिर्फ एक वाक्य बोला था कि वचन हमारे और पिता के बीच था, पिता अब रहे नहीं, तो अब तो राम चौदह वर्ष बाद ही लौटेगा। राम लौटे चौदह वर्ष बाद, लेकिन पूरी रामायण की तमाम घटनाओं में रावण को मार देने की घटना पे भी मुझे ये कथा जो है मेरे मन को बड़ा प्रीतिकर लगती है, बड़ा सुंदर लगती है। मैं इसे जब भी याद करता हूं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि अगर आदमी हो तो वचन का इतना धनी हो, निभाने की उसमें इतनी ताकत हो, और पुत्र के रूप में राम ऐसे हैं कि हर पिता का सपना होता है, पति के रूप में राम ऐसे हैं कि हर पत्नी का सपना होता है, सखा के रूप में रूप में राम ऐसे हैं कि हर मित्र को राम जैसा मित्र पाने की तमन्ना होती है, भाई के रूप में राम ऐसे हैं कि जिसकी कोई सीमा ही नहीं। तो राम हर रूप में उच्चतम शिखर को छूते हुए एक नए प्रतिमान है। तो आज राम के लिए हमारे देश की सरकार ने, देश के प्रधानमंत्री ने और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने, या यूं कह सकते हैं कि भारत सरकार में एक हाथी के पांव में सबका पांव, हमारे देश की सरकार ने, भारत सरकार ने, प्रधानमंत्री जी ने जो ये प्रयास किया और जो अयोध्या में ये जो नज़ारा देखने को मिला और जिस तरीके से भगवान राम की मूर्ति स्थापित हुई, वो कह सकते हैं कि राम सशरीर तो नहीं उतरे, लेकिन राम की आभा उतर गई।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपसे बात करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आ, हमारे साथ भारत एक्सप्रेस के न्यूज नेटवर्क के CMD और चेयरमैन उपेंद्र जी तमाम बातों को रखते हुए और इस उत्सव को आ, जरा देखिए, आ, हर जगह दिवाली मनाई जा रही है। जरा तस्वीरों को आ, देखिए, जय श्री राम दियों के जरिए ये लिखा गया है और इन्हीं तस्वीरों के जरिए आ, कम से कम पूरे देश भर में संदेश अयोध्या से यही जा रहा है कि दीपावली आज है। आज गांव-गांव, गली-गली, हर चौराहे पर दीपावली मन रही है और इस दीपावली आ, जैसा माहौल, जो दीपावली के बाद दीपावली, हम हर साल दिवाली मनाते हैं, लेकिन आज दिवाली है सचमुच, क्योंकि राम की दिवाली, जब त्रेता युग में अवध नगरी में भगवान श्री राम लौटे थे वनवास खत्म कर, लंका पर विजय हासिल कर, उस वक्त जैसी दिवाली थी, उस वक्त जैसा माहौल था, ठीक उसी तरह की तस्वीर आज भी नजर आ रही है। और जो प्रभु श्री राम की भक्ति के लिए और उनको मंदिर में लाने के लिए जो लंबा संघर्ष चला, उस संघर्ष को याद करते हुए आज हम उत्सव मना रहे हैं। हम अपने पूर्वजों को याद करते हुए उत्सव मना रहे हैं। और जैसा कि भारत एक्सप्रेस न्यूज नेटवर्क के CMD उपेंद्र राय जी ने कहा कि अब कम से कम ये सनातन इतना एकजुट है कि अब हम किसी बाहरी ताकतों को घर में नहीं घुसने देंगे। जरूर इसी बहाने सनातनी एकजुट भी हुए हैं। हिंदुत्व और हिंदू आस्था जो है वो जगी है और हिंदुओं के बीच एक ऐसी एकजुटता दिख रही है जो सब कुछ भगवान श्री राम के शरणों में पूरा हिंदू एकजुट होकर जय श्री राम के नारे लगा रहा है, दीपावली मना रहा है।